नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Nitesh Bakshi, digital marketer, ePix Infotainment के साथ, और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि स्टेज पर पावरफुल प्रेजेंटेशन कैसे डिलीवर करें। दोस्तों, हम में से ज्यादातर लोगों को स्टेज फियर का शिकार होना पड़ता है और पब्लिक स्पीकिंग दिन बे दिन और जरूरी होता जा रहा है, चाहे आप किसी इन्वेस्टर को पिच कर रहे हो या फिर आप कॉलेज में कोई एक्सटेम्पर प्रेजेंट कर रहे हो। तो हमने सोचा कि एक ऐसा टॉपिक कवर किया जाए जो आपके इस प्रॉब्लम को दूर करने में आपकी मदद करेगी। तो स्टेज पर पावरफुल प्रेजेंटेशन देने के लिए सबसे जरूरी है वन एनर्जी। स्पीच या प्रेजेंटेशन में एनर्जी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। जब भी आप मंच पर हो तो यह जरूरी है कि आप अपने दर्शकों को पूरी एनर्जी और ध्यान के साथ एड्रेस करें। अपनी प्रेजेंटेशन के लिए नोट्स न बनाएं और जिस टॉपिक पर आपको प्रेजेंटेशन देना है उसे मेमोराइज न करें। अपनी स्पीच को एंगेजिंग बनाने के लिए उनके सेल्फ इंटरेस्ट के लिए अपील करें। टू फाइंडिंग कॉमन ग्राउंड दर्शकों के पेन पॉइंट को एड्रेस करते समय दर्शकों के साथ रिलेट करने के लिए एक कॉमन ग्राउंड ढूंढने की कोशिश कीजिए। आपको अपने दर्शकों को समझना पड़ेगा उनके पेन पॉइंट्स को एड्रेस करने के लिए। Three hook statements. Hook statement से अपने स्पीच या प्रेजेंटेशन को शुरू करें अपने audience के दिल और दिमाग तक पहुंचने के लिए। स्टेज पर जाने से पहले कुछ हुक स्टेटमेंट्स याद कर लीजिए। फोर स्टोरीज और एग्जाम्पल्स। स्टोरीज और एग्जाम्पल से आपके audience को आप अनेबल कर रहे हैं विजुअलाइज करने के लिए जो आप उन्हें बोल रहे हैं। आपने देखा होगा कि आप जब कोई किताब पढ़ रहे हैं तो आप मेंशन किए गए इंसिडेंट्स को विजुअलाइज भी कर रहे हैं। आपका स्पीच जितना audience को एंगेज करेगी वो उतना ही इंटरेस्ट लेके आपकी बातों को सुनेंगे। Five go into concrete detail. हर छोटा मोटा डिटेल मेंशन कीजिए। अगर हो सके तो अपने कंटेंट को आकर्षित बनाने के लिए एक स्टोरी के फॉर्म में आप उनको नरेट करके सुनाइए। उनका अटेंशन ज्यादा देर के लिए आप होल्ड कर पाएंगे। उनके अंदर कॉन्फिडेंस और ट्रस्ट जनरेट होगा कि आप एक स्ट्रॉन्ग स्टेज presenter हैं। सिक्स अपील टू होप। आपको होप को अपील करना होगा क्योंकि लोग आशा से जुड़ते हैं। आप किसी विषय को संबोधित कर सकते हैं, जैसे भविष्य का कोई hopeful incident. Seven build contrast और एंटीथेसिस। बराक ओबामा कहते हैं, speak contrasting statements to make the speech interesting. क्योंकि लोगों को आदत होती है उन चीजों को ज्यादा ध्यान से सुनने का जो अनयूजुअल पर इंफॉर्मेटिव हो। तो आज के लिए इतना ही। दोस्तों, अगर आपने इस वीडियो को सिर्फ देखा तो ये एंटरटेनमेंट रह जाएगी, और अगर हमारे दिए गए लेसन्स को आपने इम्प्लीमेंट किया तो आपकी जिंदगी में प्रॉफिटेबिलिटी लाएगी, आपको एक सक्सेसफुल पब्लिक स्पीकर बनने की जर्नी में आगे लेके जाएगी। दोस्तों, आपने इस वीडियो को देखा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया और अपने दोस्तों को भी शेयर किया, इसके लिए आपका धन्यवाद।